Hello everyone, welcome back to the Pupils Academy. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग महाकाव्य काल एवं शिक्षा यानी epic period and education का अध्ययन करेंगे। ये टॉपिक खासकर बीएड का कोर्स परस्यू करने वाले विद्यार्थियों के लिए इंपॉर्टेंट है, हालांकि एजुकेशनल पर्पज से यह सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे हर एक काल में शिक्षा की अपनी अपनी अवधारणा होती है, अपनी अपनी सोच होती है। जैसे मान लीजिए बौद्ध काल में शिक्षा का क्या स्वरूप था, उसको लेकर महात्मा बुद्ध की क्या सोच थी। उसी प्रकार से आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे महाकाव्य काल एवं शिक्षा की, यानी कि महाकाव्य काल में शिक्षा का क्या स्वरूप था, इसको लेकर महाकाव्य काल में लोगों की क्या सोच थी। तो आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं महाकाव्य काल में शिक्षा की क्या अवधारणा दी गई थी। तो महाकाव्य काल में अच्छे आचरण के विकास पर बहुत बल दिया गया है। इस दिशा में रामायण, महाभारत तथा अन्य पुराणों की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। वास्तव में ये महाकाव्य मानव व्यवहार के उचित प्रतिमानों को स्पष्ट करते हैं, जिनका अध्ययन करना, समझना, अनुसरण करना शिक्षा का आवश्यक कार्य है। तो इस आधार पर हम लोग कह सकते हैं कि महाकाव्य काल में शिक्षा का जो आवश्यक कार्य बताया गया है वो महाकाव्यों का अध्ययन करना है और उसके माध्यम से अच्छे आचरण को सीखना है। अब आइए आगे देखते हैं। आगे अगर हम लोग रामायण महाकाव्य की बात करें तो जिसे महर्षि वाल्मीकि ने लिखा है और वह श्री राम के चरित्र में नैतिक उच्चता का सर्वश्रेष्ठ प्रमाण प्रस्तुत करता है। और गीता की बात करें तो गीता का उपदेश निष्काम कर्म यानी कर्म करो, उसके पालन में किसी संबंध को रुकावट ना बनने दो, भयभीत ना हो, ना ही अपने कर्तव्य से दूर हटो, यानी कि मोह माया में पड़ करके अपने कर्म करने में रुकावट मत डालो। इसी प्रकार अगर हम लोग महाभारत की बात करें तो महाभारत में जिन स्त्रियों का वर्णन है वह साहसी हैं और अपमान का बदला लेना जानती हैं। वह अपने सम्मान के प्रति सजग हैं यानी कि जागरूक हैं और समझती हैं कि सम्मान क्या चीज़ होती है, उसे कैसे पाई जाती है और सम्मान खोने पर किस प्रकार की हानि हमें हो सकती है। इसी में अगर हम लोग रामायण और महाभारत की बात करें तो दोनों महाकाव्यों रामायण एवं महाभारत में जो एक आदर्श पुरुष के प्रतिमान सामने आते हैं वह काफ़ी हद तक एक समान है। यानी कि जो रामायण में व्यक्ति का एक चरित्र दिखाया गया है और महाभारत में जो एक व्यक्ति का चरित्र दिखाया गया है, दोनों काफ़ी मिलते जुलते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि जो आदर्श पुरुष के प्रतिमान हैं वही शिक्षा के लक्ष्य भी हैं। यानी कि एक व्यक्ति में अच्छे चरित्र का विकास करना या फिर आदर्श चरित्र का विकास करना शिक्षा का लक्ष्य माना गया है, क्योंकि शिक्षा द्वारा हमें ऐसे व्यक्ति के विकास पर ही बल देना चाहिए जो आचरण में आदर्श पुरुष की भांति हों। कुल मिला के महाकाव्य काल में शिक्षा का उद्देश्य ये बताया गया है कि शिक्षा के माध्यम से एक आदर्शवादी पुरुष का निर्माण किया जाए और एक ऐसे व्यक्ति का निर्माण किया जाए जिसका आचरण अच्छा हो, यानी अच्छे आचरण के निर्माण की बात यहाँ पर की गई है। तो दोस्तों ये थी महाकाव्य काल में शिक्षा को लेकर क्या मत प्रस्तुत किए गए, वहाँ पर शिक्षा का क्या स्वरूप था, ये चीज़ इस वीडियो में बताई गई। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।